हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि poshan tracker की एक नई अपडेट आ चुकी है। अब अधिकांश लोग poshan tracker को अपडेट भी कर चुके हैं, लेकिन इस अपडेट से हम लोग को क्या फ़ायदा होने वाला है और कौन-कौन सी अपडेटें इसमें आई हैं, उससे क्या करना पड़ेगा, ये सारी तमाम बातें को हम लोग समझेंगे poshan tracker के इस वीडियो में और देखेंगे कि आखिर ये अपडेट से हम लोग को क्या फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। poshan tracker की ये 20.3 अपडेट है। उससे पहले एक अनुरोध है कि आप मेरे चैनल पर पहले विजिट किए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि किसी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। चलिए बढ़ते हैं आगे, सीधे हम लोग प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर लिखेंगे poshan tracker. ठीक है, poshan tracker लिखेंगे तो ये अपडेट हम लोग को यहाँ पे देख सकते हैं कि poshan tracker अपडेट लिख रहा है। तो इस अपडेट में क्या-क्या अपडेट आई हैं ये चीज़ पहले हम लोग फोकस करेंगे और poshan tracker को अपडेट भी करेंगे। तो अपडेट पर क्लिक कर दिए, इसके बाद क्या आया है इसमें वो चीज़ हम लोग देख लेते हैं। poshan tracker की मेनली ये चार अपडेटें आई हैं, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक। और इन चार अपडेटों में कहा जा रहा है कि आधार वेरिफिकेशन, सबसे पहला जो अपडेट है वो Aadhaar verification is made mandatory at the time of registration in online and offline. यानी कि आप जब कोई बेनिफिशरी, कोई नए बेनिफिशरी का रजिस्ट्रेशन कर रही हैं, नए बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन से तात्पर्य ये है कि आप किसी भी लाभुक का नाम poshan tracker में जोड़ने जा रही हैं तो वहाँ पे आधार वेरिफिकेशन को मैंडेटरी कर दिया गया है। यानी कि अब आपको पहले आधार वेरीफाइड करना होगा तभी आगे जाके poshan tracker में आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेस होगा। अदरवाइज क्या होगा कि आपका ये पेंडिंग लिस्ट में चला जाएगा। हालांकि पेंडिंग लिस्ट में जाएगा तो ये एक सुविधा दी गई है कि आप उसको ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों मोड में काम कर सकते हैं। ठीक है, अगला जो है introduction of referral module in children category. एक कैटेगरी दे दिया गया है, इंट्रोडक्शन दिया गया है रेफरल मॉड्यूल चिल्ड्रन का। ठीक है, वहाँ पे आप अपना रेफरल सुविधा देख सकते हैं। ठीक है, SAM and severely underweight list has been provided in the current month. यानी आपका जो डैशबोर्ड एक खुलता है उस डैशबोर्ड में एक सैम और थी ये सेवरली अंडरवेट करके एक दे दिया गया है ऑप्शन। ठीक है, उस ऑप्शन में जाके आप करेंट और लास्ट दोनों मंथ का देख सकती हैं। यानी कि इस मंथ में आपका सैम और सेवरली कौन बच्चे हैं और पिछले मंथ में कौन थे ये देख सकती हैं। Facility is provided to sync the data manually, यानी ये सबसे बड़ी अपडेट है आपको जो poshan tracker में सबसे पहली बार दी गई है और ये नहीं था। जैसे कि अगर आप ऑफलाइन काम कर रही हैं तो उसको ऑनलाइन करना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो ऑनलाइन जाएगा कैसे ये समझने वाली बात है। तो उसके लिए ही ये सुविधा दी गई है sync data manually, यानी आप जो ऑफलाइन कुछ भी करेंगे उसको सिंक जैसे करिएगा आपका वो डेटा अपडेट हो जाएगा। तो ये poshan tracker की इतनी अपडेट थी। poshan tracker को हम लोग खोलेंगे और देखेंगे poshan tracker की इस अपडेट में क्या आया है और हम लोग को कहाँ कहाँ पे काम करनी होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरा poshan tracker ओपन हो चुका है। तो जैसा कि हमने आपको बताया, आप देख सकते हैं कि पहला अपडेट है कि Aadhaar verification is made mandatory at the time of registration in online mode और ऑफलाइन मोड, ठीक है। ऑनलाइन और ऑफलाइन बारीकी से थोड़ा सा समझेंगे सबसे पहले, ठीक है। जैसे ये बेनिफिशरी हो गया मेरा, ठीक है। यहाँ पे अगर हम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन हम लोग कर लेंगे, चाहे ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, ठीक है। ऑफलाइन कर दिए, आप देखिए यहाँ पे नीचे में शो कर रहा है ऑफलाइन, ठीक है। ये ऑफलाइन शो कर रहा है, इसमें भी हम इसका एडिंग का काम कर सकते हैं, यानी कि ये काम हम यहाँ भी जो भी जोड़ना होगा जोड़ सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं। देखिए यहाँ सबमिट का ऑप्शन आ गया, लेकिन अगर ये चाहे तो हम ऑनलाइन भी कर सकते हैं, लेकिन ऑफलाइन और ऑनलाइन करने का कारण क्या है और इससे आपको फ़ायदा और घाटा क्या होगा। जैसे आप ऑफलाइन किए हैं, देखिए नीचे शो कर रहा है आपको ऑफलाइन, ठीक है। तो ये काम जैसे जितना करिएगा आपको यहाँ पे आके ऐड होते रहेगा, यानी ऑफलाइन मोड में आपके मोबाइल में अगर नेटवर्क नहीं है तो वो सारा कार्य आके यहाँ पे सेव होगा, और जब भी नेटवर्क आएगा आप यहाँ पे क्लिक जैसे करिएगा आपको यहाँ पे दिखाएगा ऑफलाइन मोड, ठीक है। यहाँ कह रहा है ना कि device is offline, please connect to the internet to start. अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इंटरनेट ऑन करिए। जैसे देख-, देखिए मैं नेट ऑन कर दिया हूँ और यहाँ पे देखिए क्या कर रहा है, पेंडिंग टू सेव और जीरो एक्टिविटी, यानी कि अभी तक कुछ नहीं किया गया इसलिए यहाँ पे जीरो शो करेगा। और जैसे ही कोई एक्टिविटी आप ऑफलाइन मोड में काम करिएगा यहाँ पे शो करने लगेगा जीरो के जगह पर। तो आपको क्या करना है उसमें, ये तो शो करने लगेगा, आपको ये जो स्टार्ट बटन है इसी पर एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करिएगा जितनी भी एक्टिविटियाँ आपकी होंगी ऑफलाइन मोड में, यानी कि जहाँ पे इंटरनेट काम नहीं कर रहा होगा वहाँ आपकी होंगी, तो आपका डेटा सारा सिंक होकर के चला जाएगा जहाँ जाना चाहिए सर्वर पे। ओके, ये पहली अपडेट है, ठीक है। दूसरी अपडेट आप देख लीजिए क्या है, introduction to introduction of referral module in children category. Children category में एक रेफरल मॉड्यूल जोड़ा किया गया है, ठीक है। आप जैसे चिल्ड्रन खोल लिए इसमें, तो इसमें एक रेफरल मॉड्यूल जोड़ा गया है जो कि यहाँ नहीं दिख रहा है, तो उसको वो आपको कहाँ दिखेगा, आप यहाँ पे मोर पे आ जाइए, ठीक है। मोर पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक रेफरल रजिस्टर है, तो इसमें भी क्या काम करना है आगे चल के हम आपको बताएंगे। अभी एरर दिखा रहा है, ठीक है, आगे इसका भी अपडेट आपको देंगे।
तीसरी अपडेट जो है वो चीज़ हम लोग देखते हैं, चलते हैं आगे। तीसरी अपडेट है, कह रहा है कि SAM and severely under weight list has been provided for the current month, यानी आपको करेंट मंथ में सैम और सेवरली अंडर वेट बच्चा का जो लिस्ट होगा वो शो कराया जाएगा। चलिए देखते हैं। आप यहाँ पे आई, जैसे यहाँ पे आइएगा आप डैशबोर्ड पर, डैशबोर्ड आपको हर बार हम बताते रहे कि डैशबोर्ड से बहुत सारे काम होंगे। तो डैशबोर्ड पर जैसे क्लिक करिएगा आप देख सकती हैं यहाँ पे सैम और अंडरवेट चिल्ड्रन का एक मेनू दिया गया है, करेंट और प्रीवियस, यानी कि इस मंथ में जो भी लिस्ट होगा यहाँ पे शो करेगा। और पिछले मंथ का आप देखना चाहिए तो इस पर क्लिक करके देख सकती हैं कि पिछले मंथ में मेरा क्या स्टेटस था। ठीक है, तो ये तीन अपडेटें हो गई। चौथी अपडेट हम लोग देखते हैं। चौथा अपडेट है facility is provided to sync the data manually. ये आपको ऑलरेडी हम बता चुके हैं कि फैसिलिटी जो सिंक का दिया गया है वो आपको कहाँ मिलेगा, जो बेनिफिशरी आपका है बेनिफिशरी के लिए ही दिया गया है। तो इसमें आप सिंक का फैसिलिटी उपलब्ध कराएगा, वो सिंक यहीं पे है। यहाँ पे जो जीरो शो कर रहा है उसी पर जैसे क्लिक करिए आपको सिंक फैसिलिटी खुल जाएगी। तो ये सिंक फैसिलिटी आपको एक नया अपडेट दिया गया है। तो ये पोषण ट्रैकर की चार अपडेट है, बाद बाकी जो दो अपडेटें हैं वो ऑलरेडी हमेशा होती है, बग फिक्सेस और ऐप ऑप्टिमाइजेशन। तो ये दोनों ऐप को स्मूथ और ऐप में हल्का फुल्का जो चीज़ होते हैं उसको अपडेट करने के लिए होता है। तो मेनली चार अपडेट आपको आई है जिसमें आपको काम करना है। तो पोषण ट्रैकर की ये एक नई अपडेट की वीडियो थी, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो में आगे मिलते हैं नए वीडियो के साथ और नए अपडेट आपको देते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार वीडियो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।